हलो सूपर इन्वेस्टर शुगर एन इथिनॉल सेक्टर का एक शांदार शेर जो कि पेनी स्टॉक है फंडामेंटल एक्सलेंट है और यह शेर भी अंटर वैल्यूड है क्योंकि बुक वैल्यू इंट्रिसिक वैल्यू एंड ग्राम नंबर सभी से कम रेट में यह मिल रहा है थोड़ा बत पैसा लगा कर आप छोड़ सकते हो इसका मार्च का कौर्टर अगर शांदार आया तो यह जबदस तेजी दिखा सकता है क्योंकि इसके पार्स रिकॉर्ड में अगर देखा जाए तो इसका सबसे अच्छा कौर्टर रहता है मार्च का तो माज का कॉर्टर जल्दी ही पंद्रा भीजिन में इसका रिजल्ट आएगा उसके बाद में तीजी निकार सकता है उसके पहले आप थोड़े पर शेर बाय कर सकते हो इस शेर के बारे में बताने के पहले आपको बता दू अगर आपको मंडे के लिए चाहिए होगा जैकपोट शेर जो की वन दे से टेन डेस में आपको 10% का प्रॉफिट दे दे तो मुझे वाट्सेप करके पूछ सकते हो 954585 0000 इस नंबर पर फ्रेंड्स ये कंपनी का जो है शुगर और इथला बनाती है जिसका थर्जड का रिट है 23 रूपीज 52 भी खाय था 44 रूपीज P है 10 का जो की काफी रिजनेवल P पे मिल रहा है EPS है 2.25 जो की काफी अच्छा है डेट ट्विकेट रिशो है 0.30 कमपनी पे डेट भी काफी काम है प्रोमोटर होल्डिंग है 22% FII का होल्डिंग है 0.01% और DII का होल्डिंग है 0.10% इस शेर का ग्रहाम नंबर है 40 रूपीज इंट्रिंसिक वैल्यू है 39 रूपीज और बुक वैल्यू है 30 रूपीज और अभी ये मिल रहा है 23 रूपीज में सर्व एंगल से काफी रिजनेबल इट में मिल रहा है कम्पणी की रिजल्ट भी अच्छा आते है December 21 में प्रॉफिट था 2 करोड 62 रूपीज September 22 में था 84 रूपीज और December 22 में आया था 1 करोड 57 रूपीज March quarter General Ease कम्पणी का अच्छा आता है वो अगर शांदार आया तो ये शेर आपको 40-45 रूपीज के लेवल भी दिखा सकता है जो कि अभी मिल रहा है 23 रूपीज में कम्पणी का नाम है Rana Sugars Limited RANA Sugars Limited कम्पणी का नाम है इस कम्पणी को स्टेडी करके शुगर सेक्टर में अगर आपके इन स्टॉक धुन रहे हो तो ये अच्छा स्टॉक है टू इनवेस्ट तैंक्यू फ्रेंट्स